आज हम लोग पढ़ने वाले हैं आवर्धन के बारे में। फिजिक्स का फर्स्ट चैप्टर हो या सेकेंड चैप्टर हो, इस वीडियो में आवर्धन से संबंधित सारे बातों को क्लियर कर लेंगे। तो उससे पहले हम लोग ये जानते हैं कि आवर्धन से संबंधित 2011 से लेकर 2021 तक कितने सवाल पूछा, किस प्रकार पूछा है। तो देखिए कुल टोटल पाँच गो सवाल पूछा है, ठीक है। कब कब पूछा है? तो लेंस में उत्पन्न आवर्धन का मात्रा क्या होता है? तो 2019 और 2021 में पूछा था कि लेंस में जो आवर्धन उत्पन्न होता है उसका मात्रा क्या होता है। और अगला क्वेश्चन है कि ये एक अवतल लेंस बोल दिया था हमने, शॉर्ट में लिख दिया है। एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है और प्रतिबिंब की दूरी 10 सेंटीमीटर, तो उसका आवर्धन निकाली 2018 में पूछा था। यदि एम बराबर निगेटिव हो तो प्रतिबिंब कैसा होगा, ये भी 2018 में पूछा है। अब चिन्ह परिपाटी के नियम से पकड़ सकते हैं और इसमें भी चिन्ह परिपाटी का नियम आपको आवर्धन से संबंधित सब बता देंगे आपको। आवर्धन का मात्रा क्या होता है, सिर्फ इतना बोला था कि आवर्धन का मात्रा क्या होता है। देखा जाए तो पहला क्वेश्चन और फोर नंबर क्वेश्चन सेम है, मात्रक चाहे लेंस में कहीं चाहे आवर्धन में कहीं बात सेम होता है। आवर्धन किसे कहते हैं 2017 में पूछा है। तो कुल मिला के पांच टाइप का सवाल पूछा है, इसको भी क्लियर कर लेंगे। तो पहले हम समय का आवर्धन होता क्या है, इससे संबंधित बातें बहुत सारी होती है, उसको पहले पढ़ने के बाद फिर इसको हम लोग जो जैसे ये क्वेश्चन आपको थ्योरी में मिल जाएगा, ये भी थ्योरी मिल जाएगा, ये सब थ्योरी मिल जाएगा, लेकिन एक क्वेश्चन अलग है तो इसको हम लोग सोल्यूशन कर लेंगे, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि आवर्धन क्या होता है। देखिए सबसे पहले ना, अगर आपको दर्पण बोल दे या लेंस बोल दे तो आप सिर्फ दर्पण या लेंस बोलिएगा लिखिएगा, लेकिन सिर्फ बोल दे कि आवर्धन किसे कहते हैं तो आप दोनों लिख दीजिएगा। क्या लिखेंगे, दर्पण या लेंस में बिंब की ऊंचाई तथा वस्तु की ऊंचाई के अनुपात को, प्रतिबिंब की ऊंचाई तथा वस्तु के ऊंचाई के अनुपात को क्या कहते हैं, आवर्धन कहते हैं। यानी आवर्धन बरा आवर्धन को Magnification से एम से सूचित किया जाता है। फिर से सुनिए, किस लेंस या दर्पण में प्रतिबिंब की ऊंचाई और वस्तु की ऊंचाई को आवर्धन कहते हैं। अब देखो ना यार, आवर्धन का मात्रक तीन बार पूछा, 18, 19 और 21 में पूछा है। अब ऊंचाई का मात्रक चाहे मीटर लीजिए चाहे सेंटीमीटर लीजिए, तो ऊपर भी मीटर हो जाएगा नीचे भी मीटर हो जाएगा, तो मीटर मीटर तो कट जाएगा। तो एम का कोई यानी आवर्धन मात्रक हीन होता है। क्या होता है, आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता है, यानी आवर्धन मात्रक हीन होता है। ये बात ध्यान दीजिएगा, ऑप्शन में रहता है मात्रक हीन, मात्रक आवर्धन का कोई मात्रक नहीं होता, ठीक है। अब देखिए, अब हम लोग ये समझते हैं कि कौन सी लेंस में कौन से दर्पण में आवर्धन का साइन क्या होता है, तो ध्यान दे दीजिएगा। देखिए अवतल दर्पण, अवतल दर्पण में जो प्रतिबिंब बनता है, अवतल दर्पण में वास्तविक प्रतिबिंब भी बनता है और काल्पनिक भी बनता है। वास्तविक और काल्पनिक दोनों प्रतिबिंब बनता है। जब वास्तविक और काल्पनिक दोनों बनता है तो वास्तविक बनता है उल्टा नहीं यार, उल्टा मतलब नीचे बनता है, तब जो साइन होता है आवर्धन होता है, आवर्धन का साइन निगेटिव होता है। लेकिन जब काल्पनिक बनता है तो सीधा बनने के कारण इसका साइन क्या हो जाता है, पॉजिटिव होता है। इसको एम को एच टू बटा एच वन भी लिख सकते हैं यार, क्योंकि प्रतिबिंब की ऊंचाई को एच टू से सूचित किया जाता है और वस्तु की ऊंचाई को एच वन से सूचित किया जाता है। अरे हाइट पहले वस्तु रखिएगा तब ना प्रतिबिंब बनेगा यार, तो पहले वस्तु यानी एच वन और एच टू मतलब होता है कि प्रतिबिंब बनेगा तो कितना हाइट के बनेगा, तो ये बात हो गया। अब ये बात करते हैं उत्तल दर्पण की। उत्तल दर्पण में क्या होता है, तो यार वह उत्तल दर्पण में केवल और केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, तो इसका जो आवर्धन होगा एम जो होगा से पॉजिटिव होगा। यानी अवतल दर्पण में दोनों प्रतिबिंब बनने के कारण आप ध्यान दीजिएगा, अरे यार वास्तविक उल्टा ना बनता है जी, तो उल्टा बनने के कारण निगेटिव हो जाता है और काल्पनिक सीधा बनता है जिस कारण पॉजिटिव होता है। और उत्तल दर्पण में तो हमेशा काल्पनिक बनता है यानी सीधा बनता है तो पॉजिटिव। अब बात करते हैं लेंस की, तो उत्तल लेंस में बात करते हैं तो उत्तल लेंस में दोनों प्रतिबिंब बनता है, वास्तविक भी बनता है और काल्पनिक भी बनता है। अब देखिए ना, वास्तविक बनेगा तो एम क्या हो जाएगा, निगेटिव होगा। यार अवतल दर्पण उत्तल लेंस के गोतिया है, तो जैसा उसके साथ कंडीशन होगा वैसा इसके साथ कंडीशन होगा। वास्तविक में एम हो जाता है माइनस और काल्पनिक प्रतिबिंब में आवर्धन हो जाता है सब पॉजिटिव हो जाता है। अब यही बात करेंगे अवतल लेंस की, तो अवतल लेंस में तो अवतल लेंस में तो भैया खाली काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, जब काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो एम जो होगा से पॉजिटिव होगा। अब अवतल दर्पण और उत्तल लेंस के साथ में रख ध्यान रखिए, और उत्तल दर्पण और अवतल लेंस को एक साथ में ध्यान रखिए। तो ये तो समझ में आ गया। अब इसको ना सूत्र होता है, अब सूत्र को हम आपको बताते हैं। एम का तो सूत्र हो गया मेरा एच टू बटा एच वन, क्लियर। अब इसमें ना प्रश्न निकलता है कि यदि एम का मान एक होगा तो क्या स्थिति बनेगा, तब भैया वस्तु की ऊंचाई और प्रतिबिंब की ऊंचाई के बराबर होगा, तब ना काट के एक आएगा, वस्तु की ऊंचाई बराबर प्रतिबिंब की ऊंचाई। इतना आप समझ गए, ठीक है। दूसरी बात समझते हैं कि एम का मान एक से बड़ा होगा। एक से बड़ा होने का मतलब होता है बबुआ ऊपरे वाला बड़ा है नीचे वाला छोटा है, ऊपरे वाला बड़ा होगा तबे, जैसे अंश बटा हर है ना, अंश का मान निचला से बड़ा होने के बाद ही इसका मान एक से बड़ा आएगा, नहीं तो निचला बड़ा हुआ तो एक से मान छोटा आ जाता है। इसका मतलब ऊपरला बड़ा मतलब प्रतिबिंब बड़ा आ गया है, तो वस्तु प्रतिबिंब से छोटा होगा, यानी ऐसे बोलेंगे प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा होगा। इसको ऐसे लिखिए, प्रतिबिंब वस्तु से बड़ा बनेगा, वस्तु से बड़ा बनेगा। ये सब एक नंबर कॉन्सेप्ट वाला क्वेश्चन होता है, सब ये बिहार बोर्ड में डाला नहीं है, लेकिन हम जब एग्जाम लेंगे तो उम्मीद है कि इससे क्वेश्चन एक नंबर का निकलेगा। थर्ड नंबर ये है कि एम का मान एक से छोटा होगा तो क्या होगा, मतलब एक से छोटा है इसका मतलब ऊपरला छोटा है निचला बड़ा है, यानी वस्तु की ऊंचाई बड़ा है प्रतिबिंब छोटा है, तब क्या होगा, प्रतिबिंब वस्तु से छोटा बनेगा, प्रतिबिंब वस्तु से छोटा होगा।
छोटा बनेगा या होगा, जो आप समझिए। देखिए ना, हम लोग को ना टेंथ में नहीं यार ऊंचाई से संबंधित बातें समझना है, लेकिन आप अगर बोर्ड चेंज कीजिएगा ना, जैसे B C B S E board पढ़िए या फिर I C S E board पढ़िए, तो उस समय आवर्धन को थोड़ा सा और डीप किया है और भी चीज़ों को दिया है। देखिए हम आपको समझाते हैं, चाहे ऊंचाई रहे या लंबाई रहे या मोटाई रहे, इस हमेशा उसी हिस्सा में होगा। जैसे आपको दे देगा कि लंबाई को लेकर के कि वस्तु की लंबाई दे दिया जाए और प्रतिबिंब की लंबाई दे दिया जाए, तो कोई बात नहीं, ऊपर हमेशा प्रतिबिंब की लंबाई बटा वस्तु की लंबाई होगा। अगर यही मोटाई की बात करेंगे तो हम बी ले लेते हैं, तो बी टू बटा बी वन हो जाएगा। लेकिन क्षेत्रफल की बात करेगा तब गड़बड़ा जाएगा भैया, तब हम यहाँ लिख दे रहे हैं क्षेत्रफल को एरी ए लिखते हैं ना एरिया, तो ए टू बटा ए वन तो होवे करेगा, लेकिन इसका वर्गमूल चढ़ा देना है। तो आपको क्वेश्चन ऐसे पूछा जा सकता है कि एक वस्तु है जिसका क्षेत्रफल नौ, एक वस्तु है जिसका क्षेत्रफल नौ और एक उसका प्रतिबिंब जो बन रहा है उसका क्षेत्रफल चार है, तो वस्तु बोला है तो नीचे और प्रतिबिंब बोला है तो ऊपरे, तब उसका आवर्धन निकालिए। तो क्या करना है कि इसका वर्गमूल निकाल देना है, तो वर्गमूल कितना आ जाएगा, तो दो बटा तीन उसका आवर्धन हो जाएगा। आपको बस लंबाई, चौड़ाई, ऊंचाई, मोटाई दे तो सीधी सीधी, लेकिन क्षेत्रफल दे दे तो कहाँ की जाके वर्गमूल निकाल दीजिएगा। लेकिन ध्यान रखना है कि ऊपरे रखना है हमेशा प्रतिबिंब को, नीचे रखना है वस्तु को। ये बात आपको क्लियर हो गया। आवर्धन का एक और सूत्र होता है, एम बराबर वन माइनस भी बटा एफ। अभी होता कैसे है भैया, ये तो ठीक है डिफिनेशन से निकला है, ये कैसे होता है, तो चाहे दर्पण में पढ़िए या लेंस में, दोनों सूत्र से ये ले सूत्र निकलता है दर्पण का सूत्र। अब इसी सूत्र से जो क्वेश्चन पूछा था एगो सेकेंड नंबर वाला, का सॉल्यूशन कर लेंगे इसी सूत्र के हिसाब से। तो हम क्या करते हैं कि उसका सॉल्यूशन कर लेते हैं। देखिए हमने सेकेंड नंबर क्वेश्चन पूरा लिख दिया है। एक अवतल लेंस की फोकस दूरी 15 सेंटीमीटर है, यदि प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बने तो लेंस द्वारा उत्पन्न आवर्धन निकालिए 2018 में। अब देखिएगा यहाँ पर आप दो चीज़ को ध्यान में जरूर रखना। सबसे पहला चीज़ है कि भैया कौन सी दर्पण या कौन सी लेंस है, तो बोला है अवतल लेंस, तो अवतल लेंस में देखना है कि फोकस दूरी होता क्या है। अवतल लेंस में फोकस दूरी एफ बराबर कितना है, 15 सेंटीमीटर। तो ध्यान दीजिए कि अवतल लेंस की जो फोकस दूरी होता है वो होता है ऋणात्मक। क्या होता है, ऋणात्मक। की बात को हमेशा चिन्ह परिपाटी का नियम बहुत ही इंपॉर्टेंट है। फिर कह रहा है कि यदि प्रतिबिंब लेंस से 10 सेंटीमीटर की दूरी पर बन रहा है, यानी प्रतिबिंब की दूरी 10 सेंटीमीटर दिया है। और एक बात और, इसमें अवतल लेंस में केवल और केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है। जब काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है तो इसी एरिया में बनता है जने वस्तु होता है, तो ये भी माइनस में होता है। जब माइनस में होता बोल रहा है कि इसका आवर्धन निकालिए एम बराबर वाट। तो चूंकि हम लोग जानते हैं कि एम बराबर वन माइनस भी बटा एफ ये होता है, और यहाँ से रख के एम का मान निकालिए। अरे भैया ये प्रूफ कैसे होता है, जब आपको लेंस सूत्र और दर्पण सूत्र बताएं तो हम प्रूफ कर देंगे आपको। अभी हम लोग का काम आवर्धन का टॉपिक है तो आवर्धन पता, बताते हैं आपको। अब देखिए इसको रख दीजिए, कैलकुलेशन कर लेंगे फिर हम लोग।
वन, भी के जगह पर क्या है तो माइनस दस है और एफ के जगह पर माइनस पंद्रह है, तो माइनस माइनस कट के प्लस हो जाएगा, तो यह जाएगा कितना, तो इसको वन माइनस दस बटा पंद्रह एलसीएम ले लें, इधर लिख देते हैं तो पंद्रह एलसीएम हो जाएगा, तो पंद्रह एकम पंद्रह माइनस दस, तो ये आ जाएगा आपको पाँच बटा पंद्रह, यानी एक बटा तीन आ गया है, यानी एम का मान मेरा कितना आ गया एक बटा तीन, मात्रक तो होता नहीं है आंसर। और अवतल लेंस में आपको बताया गया था कि भैया केवल काल्पनिक प्रतिबिंब बनता है, तो ये आता है प्लस में, देखिए आ गया, इसका मतलब आपका कहीं भी सोल्यूशन गलती नहीं है। क्लियर है, हमने आवर्धन के सारे टॉपिक को आपको क्लियर कर दिए हैं। अब उम्मीद है कि इससे कोई भी क्वेश्चन आएगा तो आपको दिक्कत नहीं करेगा। हम लोग फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में।